Hello guys, this is Aarti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good evening, Radhe Radhe, Ram Ram. कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट करके आप लोग बच्चा कंफर्म कीजिए कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। हाँ जी, एक बार जरा कंफर्म कीजिए बच्चा कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। एक बार जरा कंफर्म कर दीजिए, फिर उसके बाद में हम लोग अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं एक बहुत ही बेहतरीन अंदाज अंदाज में। आप लोग जितना हो सकता है उतना क्लास को शेयर करेंगे। आज का आपका बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिसका मैं एक पार्ट आपको ऑलरेडी पहले करा चुकी हूँ, यानी बोटनी वनस्पति विज्ञान। देखो बेटा, एक समय था जब आपकी बोटनी से बहुत कम क्वेश्चन आया करते थे, आपके जूलॉजी से ही ज्यादा क्वेश्चन आते थे, बट लेकिन अभी आपके बोटनी से क्वेश्चन की वेटेज बढ़ चुकी है। तो ये चैप्टर हम लोग थ्योरी में भी अच्छे से कवर करेंगे। कल से जिन बच्चों ने पेड क्लास में एडमिशन ले रखा है उनकी क्लास शुरू हो जाएगी। मेरी क्लास का समय रहेगा सुबह दस से ग्यारह, ठीक है। MP patwari, वन रक्षक, क्षेत्र रक्षक या आप लोग पुलिस किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एमपी वाले जितने भी बच्चों ने बैच में एडमिशन लिया है, कल से बच्चा तुम्हारी लाइव क्लास शुरू हो जाएगी, ठीक है जी। सब कुछ ऑल ओके है, वीडियो ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है, एक बार कंफर्म कर दीजिए। यदि आपको मेरी क्लासेस अच्छी लगती हैं सो प्लीज आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी किया करो, और साथ ही साथ बच्चा जो बच्चे पहली बार चैनल पर आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। ओके जी, वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। और अब बिना अपना समय बर्बाद किए हम लोग अपनी क्लास की एक बार शुरुआत करते हैं। देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन आपका क्या है। कुछ क्वेश्चन दो चार रिपीट हो सकते हैं, तो घबराने की या पैनिक होने की जरूरत नहीं है, वो थोड़ा सा रिवीजन हो जाएगा, फिर उसके बाद में नए क्वेश्चन हम लोग करेंगे। सबसे बड़ा आवर्त, आवर्त बीजी नहीं, अनआवर्त बीजी। सबसे बड़ा अनआवर्त बीजी यानी कि आपका जिम्नियोस्पर्म। कौन सा बच्चा आपका जिम्नियोस्पर्म प्लांट इनमें से कौन सा है बताइए। सबसे बड़ा अनआवर्त बीजी जिम्नियोस्पर्म प्लांट इनमें से कौन सा है? देखो जिम्नो शब्द का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया था क्या होता है बच्चा, यानी नेक्ड। जिम्नो शब्द का मतलब आपका क्या होता है, नेक्ड, यानी जिसके बीज के ऊपर कोई कवरिंग ना हो उसको हम लोग बोलते हैं अनआवर्त बीजी। एंजियोस्पर्म की यदि हम आपसे बात करें तो एंजियोस्पर्म बच्चा आपके क्या होते हैं, जिनके बीज के ऊपर कवरिंग होती है उसको हम क्या बोलते हैं आपका एंजियोस्पर्म बोलते हैं। तो इनमें से कौन सा आपका सबसे बड़ा जिम्नोस्पर्म है? बिल्कुल सही आंसर आया आप सबका, रेडवुड। जो बच्चे पिछली क्लास में होंगे उनका थोड़ा सा रिवीजन भी हो जाएगा, और मैं खुद देखना चाहती हूँ कि आप लोग कितने क्वेश्चन ठीक कर पाते हैं। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सा द्विबीजी पादप है? निम्न में से कौन सा द्विबीजी पादप है यानी डाइकोट प्लांट है? कॉर्न, ऑनियन, जिंजर या मैंगो? बहुत इजी क्वेश्चन है ये भी आपका। इनमें से कौन सा आपका, बिल्कुल इनमें से कौन सा बच्चा आपका डाइकोट प्लांट है?
डाइकोट प्लांट बताइए। देखो डाइकोट प्लांट बेटा क्या होते हैं, जिसका जो बीज होता है वो आपका दो पार्ट में डिवाइड हो सके, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आपका डाइकोट प्लांट बोलते हैं। तो यहाँ पर ऑब्वियसली मैंगो आपने देखा होगा, मैंगो जब आप लोग आम खाते हो तो उसकी गुठली होती है, है ना, उसमें से गूदा आप लोग खा जाते हो, और आपका जो नीचे गुठली निकलती है उस गुठली को जब आप तोड़ोगे तो वो आपका दो अलग अलग पार्ट में डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे जो बीज होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, आपका डाइकोट बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से निम्न में से पुष्प का नर जननांग भाग कौन सा है? Which one of the male reproductive part of flower, बताइए। Which one of the male reproductive part of flower. देखो आपको पता है फ्लावर के अंदर आपका मेल एंड फीमेल दोनों ही आपके बेटा पार्ट्स होते हैं। अब यहाँ पर आपका कौन सा पार्ट है जो मेल का रिप्रोडक्टिव पार्ट आपका हो सकता है फ्लावर के ही अंदर? बिल्कुल, तो पोलन ग्रेन्स जो होते हैं, जो आपके पराग कण होते हैं ना बच्चा, ये आपके क्या होते हैं, मेल के रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं। बाकी ओवरी, ओव्यूल, पेटल्स ये सब किसमें आते हैं, आपके फीमेल वाले पार्ट में आते हैं। किसमें आते हैं आपके, स्पेशली ओवरी और ओव्यूल आपके मेन रिप्रोडक्टिव पार्ट बन जाते हैं किसके, आपके फीमेल के, जिनमें से ओवरी आपका मेन होता है, जिसमें से ओवरी आपका पिछली लास्ट थ्योरी वाली क्लास में सारी चीजें कवर कराई थी मैंने आपको। बताइए जी अगला क्वेश्चन क्या है आपका, फूलों में खुशबू का कारण क्या है? किस कंपाउंड के कारण आपकी फूलों में से खुशबू आती है? किस कंपाउंड के कारण फूलों में से आपकी खुशबू आती है? बताइए, किस कंपाउंड के कारण फूलों में से खुशबू आती है? सल्फर, कार्बन, एमाइड या ईस्टर? बताइए फूलों में खुशबू का कारण क्या है? फूलों में खुशबू का कारण क्या है बच्चा? आपका ईस्टर है। क्या है बच्चा? ये आपका ईस्टर है, ठीक है। फूलों में खुशबू का कारण बिल्कुल सही आंसर आया बहुत सारे बच्चों का, ईस्टर है। इनमें से कौन सा आपका असत्य फल है? इनमें से कौन सा आपका असत्य फल है? और एक तो यार मुझे ऑप्शन ही गलत लग रहा है इसमें, टोमेटो होना चाहिए था, क्योंकि टोमेटो मेरे ख्याल से तो शायद ये तो सब्जी में आता है, वेजिटेबल्स में आता है, फल में तो आता नहीं है ना ये। ये तो आपका मेरे ख्याल से ऑप्शन गलत है कि यहाँ पर। बताओ आप लोग क्या कहते हो, ये फल है या सब्जी? टमाटर जो होता है आपका वो एक फल होता है या सब्जी होता है, बताना जरा। बिल्कुल ठीक है, देखो बच्चा टमाटर जो है ये आपका एक फल ही होता है, याद रखना। टमाटर आपका वेजिटेबल के रूप में हम इस्तेमाल करते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन सा फल है जिसे हम वेजिटेबल के रूप में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो एक्चुअली में आपका एक फल होता है। तो टमाटर जो है ये आपका एक फल होता है, ठीक है। फॉल्स फ्रूट इनमें से कौन सा है आपका? एप्पल। अब देखो ट्रू फ्रूट और फॉल्स फ्रूट होते क्या है। यदि आपके पोलन ग्रेन यानी परागकण यदि आपके पोलन ग्रेन फीमेल के रिप्रोडक्टिव पार्ट यानी ओवरी के साथ में रिएक्शन करेंगे, किसके, यदि ओवरी के साथ मिलेंगे और यहां से जो बेटा आपका फल तैयार होगा वो आपका ट्रू फ्रूट होता है, वो आपका ट्रू फ्रूट होता है। लेकिन यदि पोलन ग्रेन, यदि पोलन ग्रेन आपके ओवरी के अलावा फीमेल के किसी भी रिप्रोडक्टिव पार्ट के साथ में रिएक्शन कर लें, जैसे स्टिग्मा हो गया, ओव्यूल हो गया, किसी भी अदर पार्ट के साथ में यदि रिएक्शन करके, तो यहां से जो बेटा आपका फल तैयार होगा वो होगा आपका फॉल्स फ्रूट। वो क्या होगा बच्चा, आपका फॉल्स फ्रूट होगा, असत्य फल होगा, जिसका एग्जाम्पल होता है एप्पल। एप्पल जो है आपका फॉल्स फ्रूट है, ठीक है। हाँ बच्चा, कुछ क्वेश्चन रिपीटेड है, don't worry. Okay, अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। निम्न में से कौन सी तीन आवश्यक तत्व बीज के अंकुरण के लिए आवश्यक है? जर्मिनेशन के लिए, बीज के जर्मिनेशन के लिए इनमें से आपका क्या जरूरी है? बीज के जर्मिनेशन के लिए देखो, कोई भी आपका सीड है, बीज है, आप उसको जब बाहर वो रखा रहता है तो कुछ समय के बाद आपने देखा होगा उसमें से दो ग्रीन कलर के ऐसे बर्ड्स से आपको निकले हुए दिखाई देते हैं। जो ऊपर की डायरेक्शन में जाता है इसको हम बोलते हैं प्लेम्यूल, जिससे प्लांट का तने वाला हिस्सा आपका तैयार होता है, यानी शूट सिस्टम, जिससे प्लांट का शूट सिस्टम आपका तैयार होता है। ओके, और नीचे वाले को हम लोग बोलते हैं रेडिकल। क्या बोलते हैं बच्चा? रेडिकल, जिससे प्लांट का रूट सिस्टम आपका तैयार होता है, जिससे प्लांट का रूट सिस्टम जो होता है वो आपका तैयार होता है। ओके जी, क्लियर। तो इस जर्मिनेशन की बात आपसे की गई है कि इनमें से कौन सी वो तीन कंडीशन है जो कि आपकी जर्मिनेशन के लिए आवश्यक है, जो कि आपकी जर्मिनेशन के लिए आवश्यक है। अरे कोई बात नहीं, दो चार ही रिपीट होंगे, उनको देख लो आप लोग, आप लोगों ने पिछली क्लास में किए होंगे तो सही आंसर आने चाहिए ना सबके। फिर बताइए, जिन्होंने लाइक नहीं किया है एक बार क्लास को लाइक कर देंगे, और सब लोग शेयर करो भाई एक बार क्लास को जोरदार तरीके से शेयर करना सीखो भाई आप लोग। देखो सिंपल सी बात है, नया प्लेटफॉर्म है तो आप लोगों के सपोर्ट से ही आगे बढ़ा है, इतना भी टेन के सब्सक्राइबर हो चुके हैं, आप सबने देख लिया होगा। और धीरे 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 बहुत जल्दी ऐसा होगा फिफ्टी के हो जाएंगे, एक लाख हो जाएंगे, लेकिन आप लोगों का साथ होगा, प्यार होगा, तभी ये चीज़ पॉसिबल हो पाएगी, है ना। और एक चीज़ याद रखना बच्चा लाइफ में कि एक बच्चे का कमेंट आया था वीडियो पे, ठीक है, मैंने कोई वीडियो आपकी क्लास में मैंने देखा था वो कमेंट कि मैम बहुत बुरा लगता है जब नौकरी नहीं लगती और लोग हमारी इंसल्ट करना शुरू कर देते हैं। तो एक बात याद रखना, कभी भी ना किसी सक्सेसफुल पर्सन की स्टोरी सुनना, मैंने मैन या वुमेन नहीं बोला, पर्सन बोला है, ठीक है, हमेशा उसकी स्टोरी को सुनना। जो जितना ज्यादा सक्सेसफुल है ना बच्चा, उसकी उतनी ही ज्यादा इंसल्ट हुई है, उसको उतना ही ज्यादा बेइज्जत किया गया है। लेकिन एक चीज याद रखना, जब कभी तुम्हारी कोई इंसल्ट करे ना, रिएक्ट मत करो, शांत रहो, लेकिन कभी भी उस इंसल्ट को ना हमें भूलना नहीं चाहिए। उस इंसल्ट का सही समय आने पर जवाब देना है आपको, और वो जवाब आप सबसे बेहतरीन तरीके से अपनी सक्सेस से दे सकते हो। किसी भी कभी भी किसी सक्सेसफुल पर्सन की स्टोरी को सुनना, हमेशा उन्होंने कहा होगा कि मैं वहां पर था, उसने ऐसा कहा था और मुझे ये बात लग गई। क्योंकि यदि आप बेइज्जत नहीं हो, यदि आपको किसी ने इंसल्ट नहीं किया है, तो मतलब जो सक्सेस तुम्हें मिली है ना लाइफ में, जो सफलता तुम्हें मिली है, फिर वो विरासत में मिली है, है ना भाई। मान लिया किसी का, मान लिया कोई एक्टर है, किसी एक्टर का बच्चा है, तो उसको तो जो एक्टिंग है वो विरासत में मिली है ना, उसने क्या स्ट्रगल किया अपनी लाइफ में। वहीं से कोई बच्चा है दिल्ली से अपना घर बार छोड़ के गया, वो मुंबई पे फुटपाथ पे रोया, उस फुटपाथ पे सोया है, रोया है, ऑडिशन में फेल हुआ है, तो स्ट्रगल उसने किया ना, उसने स्ट्रगल किया है। तुम तो पैदा ही हुए थे ना एक्टर के घर में, तुमने क्या स्ट्रगल किया है, तुमने कुछ स्ट्रगल नहीं किया। तो यानी अगर तुम्हें बिना इंसल्ट के अगर तुम्हें सक्सेस मिल गई ना, सफलता मिल गई, तो मतलब वो तुम्हारी विरासत में तुम्हें मिली है। लेकिन यदि तुमने उसको पाया है अपनी मेहनत से, तो बच्चा वो कहीं ना कहीं कभी ना कभी आपको एक वो बेइज्जती वाला जो आपका एक रस है ना, वो आपको चखना ही पड़ेगा एक ना एक बार, ठीक है। बिल्कुल मैम, मेरी इंसल्ट करते हैं सब, बोलते हैं कि कितना पढ़ती हो क्या फायदा होगा। बिल्कुल ये बात ना बहुत बच्चों को आपकी आ, सुनने को मिलती है कि इतना पढ़ते हो क्या फायदा पढ़ने का, एग्जाम क्रैक हुआ आज तक कोई, ये सबको ही बोला जाता है, है ना। और ये लिटरली फील होता है, मैंने भी फील किया है भाई, ठीक है ना। मतलब लिटरली फील होता है कि तुम इतनी मेहनत करते हो क्या फायदा। इसीलिए मैं आपसे बोलती हूँ गधे की तरह काम नहीं करना है, ठीक है ना। सिंपल सी बात है, स्मार्ट वर्कर बनना सीखो आप लोग। अपना ऐसा टाइम टेबल बनाओ जिससे कम समय में ज्यादा इफेक्टिव चीजें आप लोग पढ़ सको। ये नहीं होना चाहिए मैंने तो 10 घंटे तक पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा है, 10 घंटे पढ़ा है मैंने डाइजेस्टिव सिस्टम, कोई क्वेश्चन छूटेगा ही नहीं। ये भी तो हो सकता है ना कि किसी क्लास में आप उसको एक घंटे में कवर कर लो और उतने ही क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे। तो ये होता है आपका स्मार्ट वर्क। ओके चलो भाई, तो देखो जर्मिनेशन के लिए आपका पानी, टेम्परेचर और ऑक्सीजन तीनों की जरूरत होती है, मिट्टी की नहीं होती। आपके घर में आलू प्याज रखा होता है तो क्या मिट्टी के साथ जर्मिनेट होता है? वो बिना मिट्टी के भी हवा में हो जाता है ना। एक फिक्स टेम्परेचर पर ही आपका जर्मिनेशन होता है। कभी नोटिस करना, बहुत ज्यादा सर्दी बहुत ज्यादा गर्मी में जर्मिनेशन नहीं होता है आपका, ठीक है। और पानी मतलब जो हवा में मॉइस्चर होता है ये उसको गेन कर लेते हैं, उससे खुद को अपने आप को जर्मिनेट कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इनमें से किसको हम आपका लंग्स ऑफ प्लांट कहते हैं? यानी कि आपके जो पेड़ पौधे होते हैं, पेड़ पौधों का फेफड़ा इनमें से किसको कहा जाता है? पेड़ पौधों के फेफड़े इनमें से किसको कहा जाता है? स्टेम को, रूट को, लीफ को या बार्क को? बेटा थ्योरी थ्योरी पढ़ाऊंगी ना जनवरी में, तुम्हारी बेटा नोटिफिकेशन आने वाली है, आप लोग बहुत पीछे रह जाओगे, फिर बहुत पीछे रह जाओगे।
इसीलिए पैरेलल चीजें सोची हैं कि यूट्यूब पर मैं आपको क्या कराऊंगी बच्चा, क्वेश्चंस कराऊंगी और आपकी पेड क्लासेस सारी कंप्लीट कराई जाएंगी। थ्योरी वाली जो होंगी वो सारी पेड क्लासेस होंगी। बिल्कुल, किसको बच्चा, लीफ यानी पत्ती को, लीफ यानी पत्ती को हम लोग क्या बोलते हैं आपका लंग्स ऑफ प्लांट। साथ ही साथ यदि पूछा जाए kitchen of plant, kitchen of plant यानी कि पौधों का रसोई घर किसको कहा जाता है, तो बच्चा ये भी आपकी पत्तियों को ही कहा जाता है। Oxygen which is liberated during photosynthesis comes from, पेड़ पौधे जो हमको ऑक्सीजन देते हैं वो कहां से प्राप्त करते हैं, पानी से, कार्बन डाइऑक्साइड से, क्लोरोफिल से या सनलाइट से? बताइए भाई, आंसर देने वालों की संख्या नहीं घटनी चाहिए। देखो क्लास में ये पॉसिबिलिटी नहीं टॉलरेट होगी किसी भी कीमत पर, है ना। बताइए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मुक्त हुआ गैस किससे आता है? ऑक्सीजन देते हैं, बिल्कुल। किससे आता है बच्चा? ये आपका पानी से प्राप्त करते हैं। ये इसको किससे प्राप्त करते हैं? आपकी पानी से प्राप्त करते हैं। फोटोसिंथेसिस अकर्स इन, प्रकाश संश्लेषण किसमें होता है? रात में, दिन में, दिन आ, केवल रात में या दिन और रात दोनों समय या दिन और रात किसी भी एक समय? बताइए। फोटोसिंथेसिस इनमें से किस समय पर होता है? फोटोसिंथेसिस इनमें से किस समय पर आपका होता है? केवल रात में होता है, दिन में होता है? ऑप्शन इन्होंने थोड़े से यहाँ पर गड़बड़ कर दिए हैं भाई। डे एंड नाइट या दोनों समय होता है। ठीक है जी, देखो तो आपको अपने एग्जाम के हिसाब से इसका क्या आंसर लगा के आना है, ध्यान से सुनेंगे। आप लोगों को लगाने लगाकर आना है ओनली डे, केवल दिन में, ओनली डे केवल दिन में। लेकिन एक्चुअली में जो आपका फोटोसिंथेसिस होता है बच्चा, वो दिन में भी होता है और रात में भी होता है। ध्यान से सुनेंगे कैसे। रात से हमारा मतलब क्या है कि भाई आपका सन का प्रकाश पेड़ पौधों को नहीं मिल रहा है, मतलब सूर्य देवता नहीं दिखाई दे रहे ना, रात हो गई। लेकिन ऐसा नहीं है प्लांट सिर्फ आपके सूर्य के प्रकाश में ही फोटोसिंथेसिस करते हो, वो किसी भी तेज लाइट में, तेज प्रकाश में फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। जैसे कि आपने बहुत सारे इंडोर प्लांट्स देखे होंगे, यानी जो घर के अंदर रखे जाते हैं, जिनको कभी-कभी धूप लगाई जाती है और जो अच्छा ऑक्सीजन भी प्रोड्यूस करते हैं। तो क्या वो फोटोसिंथेसिस नहीं करते? फोटोसिंथेसिस क्या है? जैसे हम लोग खाना खाते हैं वैसे वो लोग खाना खाते हैं फोटोसिंथेसिस के जरिए, है ना। तो क्या वो आपके पेड़ पौधे फोटोसिंथेसिस नहीं करते? ऑब्वियसली वो भी आपके फोटोसिंथेसिस करते हैं। तो करते तो दिन और रात दोनों में ही है, लेकिन ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड की अमाउंट में अफेक्ट आ जाता है। दिन में ज्यादा ऑक्सीजन छोड़ते हैं, रात में थोड़ा कम छोड़ते हैं।
पीपल का जो पेड़ है, पीपल का पेड़ बेटा आपका दिन और रात दोनों ही समय आपका ऑक्सीजन ज्यादा रिलीज करता है। इसीलिए अब इंडिया में सिंपल सी बात है, इंडिया में यदि तुम्हें किसी चीज को, नेचर की किसी चीज को बचाना है ना, तो उसको धर्म से जोड़ दो, है ना। यदि तुम्हें बचाना है धर्म से जोड़ दो। कुछ लोगों ने बोला पीपल के पेड़ के समय रात के समय नहीं सोना है क्योंकि इस पर भूत होते हैं, ठीक है। कुछ ने बोला दोपहर में नहीं सोना है, कुछ ने बोला देवताओं का वास है, कुछ अजीबोगरीब इस तरह की थ्योरी बनाई गई। क्योंकि एक और चीज है, हम लोग समझते हैं कि यार जैसे बोलते हैं, जैसे मुझे तो लोग खैर नास्तिक ही बोल देते हैं क्योंकि बहुत सारी चीजें मैं ऐसी बोल देती हूँ, बट लेकिन एक चीज आप लोग खुद इस चीज को सोचो कि यदि ऐसा नहीं कहेंगे, यदि ऐसा नहीं कहेंगे तो लोग क्या करेंगे, पीपल के पेड़ को भी काटना शुरू कर देंगे, जो हमारी नेचर के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होगा। और आप लोग क्या बोलते हो कि भाई हम तो मतलब क्या है, हम तो भगवान की बहुत पूजा करते हैं, हम तो भगवान पर बहुत बिलीव करते हैं, विश्वास करते हैं। मैं सच बात बताऊं, आप लोग विश्वास नहीं करते भगवान पर, आप लोग डरते हैं। आप लोग डरते हो भगवान से, इसलिए उसकी पूजा करते हो। दोनों बातों में डिफरेंस है, विश्वास करने में और डरने में डिफरेंस होता है, ठीक है। यदि आप लोग इस डर से बाहर निकलेंगे तब आप एक्चुअली में आपको समझ में आएगा कि गॉड पर बिलीव करना क्या होता है, है ना। इतनी सारी अंगूठी पहनोगे, रोज सुबह जाओगे, तिलक लगाओगे, शिव जी को दूध चढ़ाओगे। शिव जी ने कभी बोला मेरे ऊपर दूध चढ़ाओ? नहीं ना। अरे कोई भूखा बैठा है उसको दूध पिला दो, इतना सारा दूध वो नाली में जा रहा होता है वहां से पूरा एकदम निकल निकल के, है ना। तो इन सब चीजों से थोड़ा सा बाहर निकलो। आंसर आपको लगा के आना है केवल दिन में, आपका एग्जामिनर नहीं मानता उस चीज को, ठीक, बट एक्चुअली में फोटोसिंथेसिस दिन और रात दोनों ही समय होता है। चलो जी अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। निम्न में से कौन सा एक जड़ों का कार्य नहीं है? निम्न में से कौन सा जड़ का कार्य नहीं है? Photosynthesis, water absorption, absorb nutrients या गिव सपोर्ट्स, बताइए। आज आप लोग बैठना इत्मीनान से, आराम से बैठना एंड सोचना थोड़ा सा कि हम लोग भगवान से डरते हैं या विश्वास करते हैं, और फिर मुझे कल आप लोग जवाब देना कि मैम आपने सही कहा था या नहीं। तो देखो सिंपल सी बात है, पानी एब्जॉर्प्शन में मदद करता है बिल्कुल, न्यूट्रिएंट में भी करता है, और आपको क्या करता है बच्चा, ये सपोर्ट भी देता है, ठीक है, प्लांट को सपोर्ट भी देता है। लेकिन फोटोसिंथेसिस जो काम है ये तो आपकी पत्तियों का है ना, फोटोसिंथेसिस जो आपका काम है ये तो बच्चा किसका है, आपकी पत्तियों का काम है, ठीक है, ये आपकी पत्तियों का काम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, नेक्स्ट क्या है, निम्न में से किसमें सबसे अधिक और सबसे अधिक सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में, सबसे अधिक सौर ऊर्जा को, सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करने की क्षमता पाई जाती है। मतलब यूं समझो कि ये जो एनर्जी गेन करते हैं ना, ये करते हैं फोटोसिंथेसिस से, और जो एनर्जी इनके अंदर स्टोर्ड है वो हमारे शरीर में केमिकल रिएक्शंस की फॉर्म में आपकी ट्रांसफर हो जाती है। तो मैंने आपको बताया था क्या बेटा, क्लोरेला जिसका इस्तेमाल हम लोग सलाद के रूप में करते हैं, जिसका इस्तेमाल, और जहां तक मुझे याद है जो स्पेस पर्सन वगैरह होते हैं वो आपके लेके जाते हैं सलाद के रूप में इसको इस्तेमाल करने के लिए, क्योंकि ये हमारे शरीर में जाकर क्या, जो हमारे शरीर में बायोकेमिकल एनर्जी बनती है उसमें कन्वर्ट हो जाती है बहुत ही जल्दी और अच्छी स्पीड से। ओके ठीक है जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। ऐसे पौधे जिनमें एक ही बार फूल आते हैं, ऐसे पौधे जिनमें एक ही बार फूल आते हैं क्या कहलाते हैं, बताइए। ऐसे पौधे होते हैं जिनमें एक ही बार फूल आते हैं। संकेत जी बड़ी जल्दी डिसाइड कर लिया आपने, विश्वास करते हैं क्योंकि पूजा करने से पक्का नहीं डरते हो, सोच लो। तो संकेत अगर मैं आपसे ये कहूं कि बेटा आपको वो जो दूध आप चढ़ाते हो उसे आप किसी को दान कर दो, किसी गरीब को, जिससे किसी का पेट भर जाए, तो मेरे ख्याल से शायद शिव जी ज्यादा प्रसन्न हो जाएंगे। हम्म, आप करोगे? और वहीं पर यदि आपसे कोई पंडित वहां पर ये बोले अरे नहीं तूने अगर ऐसा नहीं किया तो तेरा ये काम पूरा नहीं होगा, शिव जी नाराज हो जाएंगे, तो आप किसकी बातें मानेंगे, मेरी या उसकी? आपसे कोई कहे शिव जी पर दूध चढ़ाओ नौकरी लगेगी, मैं आपसे बोल रही हूँ मत चढ़ाओ, नौकरी लगे या ना लगे लेकिन किसी का पेट जरूर भरेगा उससे। तो आप लोग चलो बताइए आप लोग किस पर बिलीव करोगे? ठीक है बच्चा, क्या आपका मोनोकार्पिक क्या होते हैं जिन पर आपके आ, साल में एक ही बार में आपके क्या आते हैं बेटा, आ, फूल आते हैं, उन पर उन आ, साल में नहीं लाइफ में एक बार फूल आते हैं, उनको हम बोलते हैं क्या, monocarpic. Plant absorb nutrients through their, पेड़ पौधे जो होते हैं वो न्यूट्रिएंट यानी पोषक तत्व कहाँ से अवशोषित करते हैं, रूट से, स्टेम से, लीव से या फ्लावर से? सबसे ज्यादा न्यूट्रिएंट्स, हाँ जी अच्छी बात है भाई नहीं चढ़ाते, चलो कम से कम कोई तो मेरे जैसा है। अरे मुझे तो बड़े बड़े सुनने को मिला यार इस चीज़ के ऊपर, एक वीडियो भी वायरल हुई थी इसी तरह की, बड़े लोगों ने कमेंट किए थे तुम लोग हिंदू धर्म को ये कर रहे हो वो कर रहे हो फलाना ढिमका, पता नहीं क्या क्या लिखा था लोगों ने। चलो, सबसे ज्यादा न्यूट्रिएंट्स कहाँ से एब्जॉर्ब करते हैं, पत्तियों से ना, सबसे ज्यादा न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब करता है बेटा आपका प्लांट रूट से, जड़ों से सबसे ज्यादा पोषक तत्वों को ग्रहण करते हैं हमारे पेड़ पौधे। ठीक है, स्टेम का काम होता है मजबूती देने का, स्टेम का काम होता है आपका किसका बच्चा, मजबूती देने का। लीव्स का काम क्या होता है, पत्तियों का काम क्या होता है बेटा, लीव्स का काम आपका क्या होता है, इसको हम लोग क्या करते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड को इंटेक करना, ऑक्सीजन को बाहर रिलीज करना। फ्लावर्स का आपको पता ही है, फ्लावर्स रिप्रोडक्शन में मदद करते हैं।
है ना। फ्लावर्स क्या करते हैं रिप्रोडक्शन में। अच्छा एक बात बताइए, फ्लावर आप सबने बचपन से देखा होगा कि फ्लावर में आपकी क्या होती हैं भैया, पंखुड़ियां होती हैं, है ना, पेटल्स होती हैं, पंखुड़ियां होती हैं। कभी ये पंखुड़ियां किस चीज के लिए होती हैं? ये कोई फूल है, इसमें जो मैंने ये पेटल्स या पंखुड़ियां बनाई हैं, ये किस चीज के लिए जरूरी होती हैं, क्यों होती हैं ये पंखुड़ियां आपके प्लांट के अंदर, फ्लावर के अंदर, बताइए। चढ़ा भी सकते हैं पायल, वही तो मैं आपको समझा रही हूँ ना, वो चढ़ाया हुआ नाली में जाता है, मैं वही आपको समझा रही हूँ, नाली में जाता है भैया वो आपका। बिल्कुल, आपको क्या लगता है कि यार मैंने किसी की इस तरह की बातें नहीं सुनी होंगी या मुझे नहीं सुनाया गया होगा ना, सुनाया गया होगा ना, लेकिन अपनी सोच को बदला है हमने। पढ़ाई लिखाई नौकरी लगाने के लिए नहीं होती, हम लोग पढ़ते हैं, हम लोग शिक्षित होते हैं जिससे कि ताकि हम लोग सोच को बदल सकें, हम लोग इस समाज के नजरिए को बदल सकें, है ना। बिल्कुल, खुशबू देने के लिए, बहुत बढ़िया। देखो दीपक जी ने कितना सही आंसर दिया मैम, खुशबू देने के लिए होते हैं, है ना, फ्लावर जो होते हैं। नहीं, पंखुड़ियों का बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है फ्लावर के अंदर आपका। ये बेटा इंसेक्ट को, कीड़े मकोड़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, ये इंसेक्ट्स यानी कीड़ों मकोड़ों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। चलो जी, pulses are good source of, बताइए दाल इनमें से किसका अच्छा स्रोत है? विटामिन्स का, आपका प्रोटीन का, कार्बोहाइड्रेट का या फैट का? दाल इनमें से किसका अच्छा स्रोत है? प्रांजल जी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। एक बच्चा कह रहा है मैम फूलों को संवारने के लिए, हाँ पोलिनेशन हो सकता है बिल्कुल। स्वाति, प्रांजल, कुमकुम का आंसर सही आया है, हाँ बिल्कुल। संकेत जी का आंसर सही आया है, सुमित जी का भी सही आया है। सबसे ज्यादा क्या होता है? प्रोटीन। एक और चीज बताती हूँ, दाल बहुत ज्यादा नहीं खानी चाहिए। ये भी नहीं है सुबह शाम डेली दाल ही दाल खाओ कि भाई हाँ प्रोटीन अच्छा है, नहीं। प्रोटीन्स में आप लोग याद रखना आपका एमाइड ग्रुप पाया जाता है और ये एमाइड ग्रुप आपके शरीर में जाकर अमोनिया में कन्वर्ट होता है, ठीक है। किसमें बच्चा? ये आपके अमोनिया में कन्वर्ट होता है और अमोनिया हमारे शरीर के लिए टॉक्सिक एलिमेंट है। अमोनिया हमारे शरीर के लिए क्या है? टॉक्सिक एलिमेंट है, एक जहरीला पदार्थ होता है जो हमारी किडनी को डैमेज कर सकता है, ठीक है, क्योंकि हमारे शरीर से यूरिया और अमोनिया को बाहर निकालने की जिम्मेदारी किसकी है? किडनी की है। किडनी ब्लड को फिल्टर करती है। फिर सुनेंगे दोबारा से, किडनी ब्लड को फिल्टर करती है, ठीक है। क्या करती है बच्चा? फिल्टर करती है। और खून को प्योर कौन करता है? प्योर करने का काम होता है लंग्स का। मैम दोनों चीजों में डिफरेंस क्या है भाई? फिल्टर भी क्या करना, सफाई करना, खून प्योर मतलब शुद्ध करना, दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है।
प्योरिफिकेशन का मतलब होता है कि ब्लड के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाली, उसमें ऑक्सीजन मिला दिया। और फिल्टरेशन का मतलब होता है जैसे आप अपने घर में चाय को छान के पीते हो ना, उसमें से चाय पत्ती अलग कर दिया आपने, सेम फिल्टरेशन का काम होता है। छन्नी नुमा संरचना पाई जाती है जो कि आपकी यूरिया अमोनिया को अलग करती है ब्लड के अंदर से। क्लियर जी? तो ये छानने का काम किसका होता है? आपका किडनी का होता है। और दाल में सबसे ज्यादा प्रोटीन पाए जाते हैं। साथ ही साथ यदि आप लोग बेटा दाल, ज्यादा दाल खाओगे तो आपके शरीर में यूरिक एसिड की भी अमाउंट बढ़ सकती है। The form of carbohydrate which is synthesized in plant is, पौधों में इनमें से कौन सी शर्करा सबसे ज्यादा पाई जाती है? पौधों में इनमें से कौन सा कार्बोहाइड्रेट है जो सबसे ज्यादा पाया जाता है? सेल्यूलोज, स्टार्च, ग्लूकोज या फ्रक्टोज? बिल्कुल बिल्कुल, एक बच्चे ने बहुत सही बोला है कि मैम जिम वाले तो रोज हैवी प्रोटीन लेते हैं। वो बच्चों को मैंने बहुत बार सजेस्ट किया है, पेड क्लासेस में भी करती हूँ, यूट्यूब पर भी करती हूँ, आप लोगों को नहीं लेना चाहिए। कोई भी जिम वाले चाहे तुम्हें कुछ भी बोले कि ये प्रोटीन वे प्रोटीन और पता नहीं बहुत सारे प्रोटीन्स होते हैं आपके, स्टेरॉइड्स वगैरह होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं, नहीं लेना। यदि आप लोग जिम जाते हो तो आप लोग पहली बात तो कोई आपको बॉडी चैंपियनशिप में तो जाना नहीं है, और जो लोग जाते हैं ना बॉडी चैंपियनशिप में, दस साल बाद उनकी हालत देखा करो, वो जीत तो जाते हैं कंपटीशन, दस साल बाद सर से बाल उड़ने शुरू हो जाएंगे, किडनी खराब होनी शुरू हो जाएंगी। लेकिन तब क्या होता है, इंसान जब नया नया खून होता है ना, उसको लगता है यार बस एक बार सक्सेसफुल हो जाऊंगा, फिर मेरे पास बहुत पैसा आ जाएगा, कोई बीमारी भी होगी तो मैं उसका ट्रीटमेंट करा लूंगा, ठीक है। लेकिन हर बीमारी का इलाज नहीं होता है। कंडीशन यदि ऐसी हो गई जिसका कोई इलाज ही नहीं है तो फिर ऐसे पैसे का या सक्सेस का आप लोग क्या करोगे? सोच समझ के चीजों का आपको चुनाव करना है। ओके, तो जो बच्चे जिम जाते हैं उनको डेली नहीं लेनी चाहिए। आप लोग एग खा सकते हो, आप लोग थोड़ी नॉर्मल वैसे प्रोटीन बढ़ा दीजिए, दूध वगैरह पी लीजिए थोड़ा सा, तो उससे ज्यादा बेटर आप लोगों की बॉडी में ज्यादा रिकवरी होगी। लेकिन स्टेरॉइड्स तो वैसे वो तो वैसे भी टेम्परेरी काम करते हैं, कुछ समय बाद सबको रियलाइज होता है, लेकिन होता कुछ समय के बाद ही। अभी मैं आपको समझाऊंगी, नहीं समझ आएगा। ओके, क्या बच्चा आपका कार्बोहाइड्रेट कौन से होते हैं आपके बेटा? सेल्यूलोज सबसे ज्यादा पाया जाता है प्लांट्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, guard cell are present in, guard cell इनमें से किसमें पाई जाती हैं? बहुत बढ़िया भाई, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है क्लास को एक बार लाइक जरूर कर दे, और अच्छा ना लग रहा हो तो अनलाइक कर दे, ठीक है। चलो जी, guard cell are present in, guard cell इनमें से किसमें पाई जाती हैं? स्टेम, स्टोमेटा, लीफ या बार्क में? Thank you Deepak. Guard cell इनमें से किसके अंदर पाई जाती है? बिल्कुल बच्चा, तो गार्ड सेल नहीं, स्टोमेटा में नहीं। सुनो क्या बच्चा आपकी लीफ के अंदर आपके क्या पाए जाते हैं? अगर लीफ ऑप्शन में है तो फिर लीफ लगाएंगे। लीफ के अंदर आपकी पाई जाती है गार्ड सेल, और गार्ड सेल का काम क्या होता है हमारे शरीर में, हमारे शरीर में नहीं सॉरी प्लांट्स में, कि ये क्या करते हैं, जो वाटर का एब्जॉर्प्शन और आपका एक तरह से वाटर को रिलीज करने में मदद करते हैं। जब पानी आपकी पत्तियों में जाएगा तो ये गार्ड सेल फूल जाती हैं, जब पानी बाहर निकलता है रिएक्शन के बाद आपका, तो क्या हो जाती है बेटा, ये आपकी पत्तियां गार्ड सेल सिकुड़ जाती हैं।
एक और क्वेश्चन पूछा गया था कि प्लांट अपने अंदर एक्स्ट्रा पानी कहाँ स्टोर करते हैं। यदि जैसे आपने गमले में क्या डाला भाई, गमले में आपने पानी डाला, ठीक है, गमले में आपने पानी डाला, तो क्वेश्चन पूछा गया था कि जो एक्स्ट्रा पानी आपने दिया है पौधे को वो कहाँ जाता है पौधों में। तो सारे बच्चे आंसर लगा के आए थे कि मैम गमले के नीचे एक छेद होता है उसमें से बाहर निकल जाता है। मैंने भी पूछा ये फिर ये क्वेश्चन कि भाई यदि ऐसा है तो आप लोग यही आंसर करोगे ना कि मैम गमले के नीचे एक छेद होता है, हमने एक लीटर पानी दिया, जो एक्स्ट्रा है वो गमले के छेद के नीचे से मिट्टी से होता हुआ बाहर निकल जाता है। वो आपका गलत है आंसर। सुनो, जो आपका बच्चा गमले में ये जो छेद होता है वो उसको एक्चुअली में क्या करता है, उसके अंदर जो गैसेस का एक्सचेंज होता है उसमें मदद करता है। क्लियर जी। एक्स्ट्रा पानी आपकी पत्तियां स्टोर करती हैं। प्लांट में आप जो भी एक्स्ट्रा पानी देते हो वो उसकी पत्तियां स्टोर कर लेती हैं, जो फोटोसिंथेसिस के समय पर भी इनकी मदद करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Curcumin is obtained from. Curcumin हम लोग कहाँ से प्राप्त करते हैं? गार्लिक से, जिंजर से, टर्मरिक से या सनफ्लावर, या इनमें से किसी से नहीं। करक्यूमिन इनमें से कहाँ से प्राप्त होता है बताइए। करक्यूमिन इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम, बहुत बढ़िया भाई मैम, आपकी वॉइस देवी चित्रलेखा जी की वॉइस से मिलती है, thank you बच्चा। बताइए जी, क्या बच्चा आपकी curcumin is obtained from what? आपकी टर्मरिक। किससे बच्चा ये आपकी किससे प्राप्त की जाती है? ठीक है, आपकी हल्दी से प्राप्त की जाती है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पौधे के रोग का नाम बताइए जिसमें पत्तियां, क्षार, फल सभी प्रभावित होते हैं। Name the disease of plant in which leaves, branch, fruits all are affected. Spider mites, आपका मिली बर्ड्स, एफिड्स या सिट्रस कैंकर, या सिट्रस कैंकर। पौधे के अंदर वो कौन सी बीमारी होती है जिसमें पौधे का हर एक भाग आपका प्रभावित होने लगता है? ठीक है, बताइए जी। बहुत बढ़िया भाई, आंसर करो फटाफट से, जल्दी जल्दी आंसर करो। यार आप लोगों ने शेयर बहुत कम किया है क्लास को, ऐसे कैसे काम चलेगा भाई। मैम करक्यूमिन क्या होता है? बेटा करक्यूमिन होता है जो आपका हल्दी के अंदर, आपने सुना होगा ना कहीं पर आपको चोट लग जाए तो हम लोग क्या बोलते हैं, अच्छा भाई गुम चोट लगी है, आपका जख्म, अच्छा जख्म तो बाहर नहीं है लेकिन अंदर अंदर चोट लगी है, काम करो हल्दी वाला दूध पी लो, है ना। आपने कभी ये सोचा कि जो पुरानी इतनी सारी जो आयुर्वेदा वाली चीजें हैं इंडिया में वो बहुत ज्यादा इफेक्टिव होती हैं कंपेयर टू एलोपैथिक से? जो एलोपैथिक दवाइयां आपकी होती हैं उससे कहीं ज्यादा इफेक्टिव होती हैं आयुर्वेदा। लाइक आयुर्वेदा दो आयुर्वेदा जो दवाइयां होती हैं लेकिन वो स्लो असर करती हैं।
चोट लगने पर सबकी मम्मी ने आपसे यही बोला होगा, जो लोग नहीं पी पाते हैं थोड़ी सी चीनी या गुड़ के साथ में पी लेते हैं, लेकिन वो बहुत आराम करता है, क्योंकि ये बेसिकली एक आपका दर्द निवारक होता है जो हल्दी के अंदर पाया जाता है। हमारे शरीर में जोड़ में यदि कहीं पर दर्द है तो हल्दी के अंदर जो आपका करक्यूमिन पाया जाता है वो उस जोड़ या दर्द को खत्म करने में हमारे शरीर की मदद करता है। क्या बच्चे आपका सिट्रस कैंकर, ये कौन सी बीमारी होती है आपकी जो पौधों में पाई जाती है? सिट्रस कैंकर वो बीमारी होती है जो पौधों में पत्ती को, उसके ब्रांचेस को और उसकी किसको बच्चा, फलों को, सभी को अफेक्ट करती है। सिर्फ नाम याद कर लेंगे आप लोग। Redness in apple is due to, सेब का लाल रंग इनमें से किसके कारण होता है? एंथ्रोसाइनिन, लाइकोपीन, कैराटीन या आपका ज़ैंथोफिल, या फिर आपका ज़ैंथोफिल। सेब का लाल रंग क्यों होता है बताइए, सेब का लाल रंग क्यों होता है? Thank you thank you thank you thank you बच्चा। ज़ैंथोफिल के कारण नहीं, देखो एक चीज याद करेंगे, सेब का लाल रंग आपका होता है एंथ्रोसाइनिन के कारण। किसके कारण? एंथ्रोसाइनिन के कारण। टमाटर का लाल रंग होता है किसके कारण बेटा? आपका लाइकोपिन के कारण। गाजर का जो आपका नारंगी रंग होता है, गाजर का जो आपका नारंगी रंग होता है वो होता है कैराटिन के कारण। ज़ैंथोफिल के कारण होता है पीला कलर। आपको यदि कोई भी पीले रंग की सब्जी या फ्रूट दिखाई दे तो समझ जाना उसके अंदर क्या है, ज़ैंथोफिल। नारंगी रंग कैराटिन के कारण होता है। लाइकोपिन में टमाटर वाला जो आपका बोलते हैं ना, देखो अब लड़कों के लिए एक ही लाल होता है, लेकिन हमारे लिए बहुत सारे लाल होते हैं। हमारे लिए ब्रिक रेड अलग होता है, चिली रेड अलग होता है, टमाटो रेड अलग होता है, ठीक है ना, रेडिश रेड अलग होता है, बहुत सारे होते हैं। लड़कियों के लिए कलर बहुत सारे होते हैं। ओके, तो एंथ्रोसाइनिन के कारण आपका सेब वाला जो लाल रंग होगा वो एंथ्रोसाइनिन होता है, और टमाटर वाला लाल रंग किसके कारण होता है बेटा? लाइकोपीन के कारण होता है। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। Cell wall of fungi is made from, cell wall of fungi is made from, बताइए जो आपकी आ, कवक होते हैं इनकी कोशिका भित्ति किससे बनी होती है? आया किसी का आंसर बी, सेल्यूलोज? नहीं, फंजाई की जो बच्चा आपकी सेल्यूलोज, जो आपकी फंजाई की सेल वॉल होती है वो बनी होती है काइटिन की और आपकी बेटा ग्लाइकोप्रोटीन की। काइटिन एंड ग्लाइकोप्रोटीन तो आपको ऑप्शन में है नहीं, तो आप लोग क्या आंसर लगा के आओगे? काइटिन लगा कर आओगे, ठीक है। साथ ही साथ जो इंसेक्ट्स होते हैं, जो आपके कीड़े मकोड़े होते हैं, जो आपके इंसेक्ट्स होते हैं, इनकी भी जो सेल वॉल होती है वो किसकी बनी होती है? काइटिन की बनी होती है। किसकी? काइटिन की बनी होती है। सेल्यूलोज आप लोग आंसर दे रहे हैं तो आप लोग लिखोगे प्लांट की जो सेल वॉल होती है, जो पेड़ पौधों की जो सेल वॉल होती है उसमें आपका सेल्यूलोज पाया जाता है।
ठीक है, उसमें आपका सेल्यूलोज पाया जाता है। दोनों क्वेश्चंस का डाउट क्लियर हुआ आपका। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, red chillies are because these contain, लाल मिर्च तीखी क्यों होती है? उसमें आपका राइसिन पाया जाता है, कैप्सियासिन पाया जाता है, एकोलियन होता है या कोफैल होता है। लाल मिर्च तीखी क्यों होती है? आंसर देने वालों की संख्या क्यों? मैम ये टॉपिक ट्री के ऊपर है क्या? हाँ बच्चा, बोटनी मतलब पेड़ पौधे। ओके, तो लाल मिर्च आपकी तीखी क्यों होती है? कैप्सियासिन के कारण। किसके कारण बच्चा लाल मिर्च आपकी तीखी होती है? कैप्सियासिन के कारण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, iodine is obtained by which algae? किस शैवाल से हम लोग आयोडीन प्राप्त कर सकते हैं? इनमें से किस शैवाल से हम आयोडीन प्राप्त कर सकते हैं? इनमें से किस शैवाल से हम आयोडीन प्राप्त कर सकते हैं? इनमें से किस शैवाल से हम आयोडीन प्राप्त कर सकते हैं? तो बेटा वो शैवाल होती है आपकी लैमिनेरिया। लैमिनेरिया आपकी वो शैवाल है जो कहाँ पाई जाती है? आपकी समुद्र में पाई जाती है। कहाँ? आपकी समुद्री एरिया में ये आपकी पाई जाती है, और जिससे हम लोग किसका आयोडीन इससे हम प्राप्त कर सकते हैं। क्या बच्चा? इससे हम आपका आयोडीन प्राप्त कर सकते हैं। निम्न में से कौन स्वपोषी यानी ऑटोट्रोप्स है? बटरफ्लाई, फंजाई, एल्गी या स्पाइडर? स्वपोषी का मतलब क्या होता है? जो अपना खाना खुद बनाते हैं। जो अपना खाना खुद बनाते हैं वो क्या होते हैं? आपके ऑटोट्रॉप्स होते हैं। ठीक है, यदि न्यूट्रिशन के टर्म्स में मैं लिविंग बींग्स को डिवाइड करूं तो ये आपके दो टाइप के होते हैं। एक होते हैं आपके ऑटोट्रॉप्स और एक होते हैं आपके हेटेरोट्रॉप्स। हेटेरोट्रॉप्स यानी परपोषी, जो खाने के लिए दूसरों पर डिपेंड होते हैं। जैसे कि हम लोग क्या खाते हैं, या तो हम लोग घास फूस खाते हैं या हम लोग मांस मच्छी खाते हैं। घास फूस इन द सेंस की मतलब पेड़ पौधों से प्राप्त होने वाली चीजें ही खाते हैं। ठीक है, टमाटर वमाटर ये सारी चीजें पेड़ पौधों से ही प्राप्त होती है, गेहूं हमें पौधों से ही प्राप्त होता है। तो हम लोग हेटेरोट्रॉप्स हैं, परपोषी हैं, हम अपने खाने के लिए पेड़ पौधों पर या मांस मच्छी पर डिपेंड करते हैं। ऑटोट्रॉप्स की यदि मैं बात करूं आपसे, स्वपोषी जो होते हैं बच्चा आपके, यानी जो अपना खाना खुद बनाते हैं, जो अपना खाना खुद बनाते हैं, दैट्स मीन एल्गी, शैवाल जो है बच्चा ये अपना खाना खुद बनाते हैं। ठीक है, एल्गी शैवाल जो है बच्चा ये अपना खाना खुद बनाते हैं। शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है बताइए? शैवाल की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है?
पहले वाला बेटा कवक था, वो फंजाए था। इस बार मैंने आपसे सवाल पूछा है, इस बार मैंने आपसे सवाल पूछा है जो पहला ऑप्शन आप लोग दे रहे थे आंसर में, ठीक है, नहीं काइटिन नहीं होगा। सुनो, पहले मैंने आपसे पूछा था आपका क्या फंजाई, फंजाई की कोशिका भित्ति काइटिन से बनी होती है, लेकिन जो आपके क्या है एल्गी हैं, जो आपके शैवाल हैं, इनकी कोशिका भित्ति आपकी किससे, सेल्यूलोज से बनी हुई होती है। किससे बनी हुई होती है, सेल्यूलोज से। पहला ऑप्शन जो मैंने आपसे पूछा था फंजाई, जो आप लोगों ने कीड़े मकोड़ों से जोड़ा था, वो होता है आंसर आपका इंसेक्ट, यानी कवर, कवक की कोशिका भित्ति किससे बेटा आपकी, सॉरी हाँ किससे बनी होती है आपकी, काइटिन से बनी हुई होती है। लेकिन यदि आपसे पूछा जाए किसका, एल्गी यानी शैवाल की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, सेल्यूलोज की बनी होती है। किसकी बच्चा, बिल्कुल सही आंसर आया, सेल्यूलोज की बनी होती है। ओके जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं। TMV term is related to, TMV term is related to. अब जिसको टीएमवी की फुल फॉर्म पता होगी ना, वो एक सेकंड में इस क्वेश्चन का आंसर लगा देगा, ठीक है। टीएमवी बेसिकली एक डिजीज है, एक बीमारी है जो किसमें बेटा आपकी प्लांट्स में होती है, जो किसमें आपकी प्लांट्स में होती है। क्लियर। इसकी फुल फॉर्म होती है tobacco, tobacco mosaic, mosaic virus, ठीक है, टबैको मोज़ेक वायरस डिजीज, यानी ये आपकी एक वायरस से होने वाली बीमारी है और तंबाकू के अंदर ये बीमारी आपकी देखी जाती है, ठीक है, तंबाकू के अंदर ये बीमारी आपकी देखी जाती है। तो टीएमवी क्या है बेटा, ये आपकी एक वायरस से होने वाली बीमारी है जो कि पेड़ पौधों में आपकी होती है। किसके अंदर, किस पेड़ पौधे के सबसे ज्यादा अफेक्ट करती है, तंबाकू के। Okay, which bacteria is nitrogen fixation bacteria, कौन सा जीवाणु नाइट्रोजन यौगिकीकरण जीवाणु है या फिर नाइट्रोजिफिकेशन में आपकी मदद करता है, बताइए जी। ओके, इस क्वेश्चन को होमवर्क के लिए छोड़ते हैं, लेकिन अभी क्लास खत्म नहीं हुई है आपकी, लेकिन होमवर्क रहेगा ये क्वेश्चन। चलो जी, who is the father of taxonomy या वर्गीकरण के पिता किसको कहा जाता है? वर्गीकरण के पिता इनमें से हम किसको बोलते हैं? बहुत बढ़िया, ब्रिलियंट भाई, आज आप लोगों ने बहुत बढ़िया साथ दिया है, मतलब आप लोगों ने पढ़ना शुरू कर दिया, ठीक है। बस यही जुनून, यही पागलपन आपके अंदर चाहिए। याद रखना, जुनून और पागलपन के साथ यदि तुम लोग काम करोगे तो नींद, रात की जो नींद होती है ना, आप लोग बोलते हो ना मैम नींद आती है ना, दिन में आएगी ना रात में आएगी। अब ये चेक एक चीज बताती हूँ मैं आपको भाई, मान लिया आपकी कोई गर्लफ्रेंड है, ठीक है, अब सिंपल सी बात है भाई, आपकी आपकी भाषा में आपसे बात करेंगे तभी आप हमें समझेंगे। आपकी कोई गर्लफ्रेंड है, ठीक है, आप उसे घुमाने के लिए कहीं लेके गए थे, ठीक है, और जब अपनी बाइक पे आपके वो पीछे बैठी हुई थी, ठीक है, पापा जी ने देख लिया, पापा जी ने आके पूछा कौन थी, हाँ भाई किसके साथ घूम रहे थे, तुम तो नोट्स लेने गए थे ना अपने दोस्त के यहाँ, वो कैसे नोट्स थे जो तुम बाइक पे घूम रहे थे, ठीक है। तब पूछ के देखना, बताना अपनी मैडम को फिर भाई आज पापा ने ऐसा ऐसा पूछा था, ना दिन में आएगी नींद ना रात को आएगी नींद, है ना। क्योंकि उस समय आपके ब्रेन में प्रायोरिटी क्या है कि यार पापा को पता लग गया अब चीजें मैनेज कैसे करनी है, अब हमें संभालनी कैसे है, दिमाग की प्रायोरिटी बदल गई। तो अपने दिमाग की प्रायोरिटी को बदलो, नींद को प्रायोरिटी में मत आने दो, ठीक है जी। तो फादर ऑफ वर्गीकरण के पिता हम लोग किसको बोलते हैं? कार्ल्स लीनियस को। किसको बच्चा? कार्ल्स लीनियस को हम लोग आपका किसका वर्गीकरण के पिता कहते हैं। कार्ल्स लीनियस ने आपका जो भी आपके लिविंग बींग्स है इनको दो पार्ट में डिवाइड किया था, ठीक है। लेकिन फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन यदि पूछा जाए कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया था, तो ये दिया था आपका आर एच व्हिटेकर ने। किसने? आर एच व्हिटेकर ने। अब तो यार बहुत समय हो गया पढ़ते पढ़ते, अब तो तुम लोगों को बहुत सारी चीजें ना <laughs> एक बच्चा कह रहा है मैम उसकी बहन थी। अरे भैया बहन थी या कोई भी थी, एक चीज बताइए यार कि मतलब पकड़े गए जब आप लोग, जब दिमाग किस चीज में चलता है आपका, तब उस चीज में चलता है ना कि अब चीजों को मैनेज कैसे करना है यार, संभालेंगे कैसे, क्या उससे बोलूंगा क्या घर पे बोलूंगा, चलता है कि नहीं चलता, क्योंकि दिमाग की प्रायोरिटी बदल गई है। मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते हैं बच्चा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, इनमें से कौन सा सबसे छोटा जीव है? इनमें से सबसे छोटा जीव है, बताइए। बहुत बढ़िया भाई, इनमें से कौन सा सबसे छोटा जीव है? Virus, bacteria, mycoplasma, yeast. Cytology, जब मैंने आपको सेल चैप्टर कराया होगा ना, फादर ऑफ जूलॉजी आपके अरस्तु हैं, बहुत बढ़िया। फादर ऑफ टेक्सोनोमी आपके कार्ल लीनियस हैं, फादर ऑफ बोटनी थियोफ्रास्टस हैं आपके, बहुत बढ़िया रुचि जी। क्लियर बच्चा? देखो फादर ऑफ बोटनी है बच्चा आपके थियोफ्रेस्टस, थियोफ्रेस्टस है, लास्ट क्लास में मैंने आपको कराया था। सबसे छोटा ऑर्गेनिज्म वही होगा जिसकी सबसे छोटी कोशिका होती है, ठीक है। माइकोप्लाज्म, जिसको हम क्या बेटा प्लांट और एनिमल किंगडम का जोकर भी कहा जाता है। प्लांट और एनिमल किंगडम का जोकर हम लोग किसको बोलते हैं? माइकोप्लाज्म को बोलते हैं। सबसे छोटी कोशिका होती है, इसलिए ये सबसे छोटा जीव भी है। Plant receive nitrogen in the form of, पौधे पो, पेड़ पौधे जो होते हैं वो किस फॉर्म में नाइट्रोजन को अपने अंदर स्टोर करते हैं या एक्सेप्ट करते हैं? जो आपके पेड़ पौधे होते हैं वो नाइट्रोजन को किस फॉर्म में आपका स्टोर करते हैं? तो किस फॉर्म में स्टोर करते हैं? नाइट्रेट की फॉर्म में वो एक्सेप्ट करते हैं। किस फॉर्म में? नाइट्रेट की फॉर्म में एक्सेप्ट करते हैं। कौन सा पादप हार्मोन गैसीय अवस्था में पाया जाता है? Which plant hormone found in gaseous form? Which plant hormone found in gaseous form?
बिल्कुल, तो मैंने आपको बताया था ना लास्ट क्लास में एथिलीन, एथिलीन आपका बेटा वो प्लांट हार्मोन है जो किस फॉर्म में पाया जाता है, गैसियस फॉर्म में पाया जाता है। और ये क्या करता है आपका प्लांट को, प्लांट में जो आपके आ, क्या होते हैं, फल होते हैं, फलों को पकाने में मदद करता है। साइटोकाइनिन सेल डिवीजन में मदद करता है। ऑक्सिन आपका, इसको हम लोग ग्रोथ हार्मोन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, क्लियर जी। और ये किसमें मदद करता है आपका, एपिकल बर्ड्स में। एपिकल बर्ड्स यानी कि शीर्ष कलिकाओं को खिलाने में ये आपका मदद करता है। क्लियर जी, ओके। एक और रह गया यार वो हाइट और विड्थ वाला, कोई नहीं अभी याद आ जाएगा तब मैं आपको बताती हूँ। The botanic name of tea is, the botanic name of tea is, बताइए चाय का वनस्पति नाम क्या है? चाय का वनस्पति नाम क्या है? वनस्पति लिख रखा है, टाइपिंग देखो तुम। The botanic name of tea is, बिल्कुल, तो बेटा आपका क्या नाम होता है? कैम्सिलिन साइनसिस, ठीक है, कैम्सिलिन साइनसिस आपका क्या होता है? आपका चाय का बोटानिक नेम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। बिना निषेचन के फलों के विकास की तकनीक को क्या कहा जाता है? यानी कि विदाउट फर्टिलाइजेशन यदि आपके फल डेवलप कर रहे हैं तो उस टेक्निक को हम लोग क्या बोलते हैं? उस टेक्निक को हम लोग क्या बोलते हैं? बिना निषेचन के फलों के विकास की तकनीक को क्या कहा जाता है? हम्म, नहीं कोफिया नहीं होगा बच्चा। साइनसिस थीसिया नहीं, मेरे ख्याल से बच्चा आपका साइनसिस लास्ट है जहां तक मुझे याद है भाई, ऐसा तो नहीं हो सकता। नहीं बेटा, कैमेलिया साइनसिस ही है, ठीक है, कैमेलिया साइनसिस ही है आपका नेम। और इस बार आपके एग्जाम में पूछा जाएगा botanic name of tulsi, botanic name of tulsi, देख लेना पूछा जाएगा एग्जाम में। तो ये होता है होली बेसिल, याद रखना भाई। तुलसी क्या है? तुलसी को हम लोग क्या आपका एक पवित्र पौधे के रूप में पूजते हैं, यानी होली बेसिल नाम होता है। तुलसी का बोटानिक नेम होता है आपका होली बेसिल। ओके, क्या बच्चा आपका पैर्थीनोकार्पी क्या बोलते हैं बेटा इस टेक्निक को हम लोग क्या बोलते हैं आपका? पैर्थीनोकार्पी बोलते हैं, ठीक है जी। ओके, आगे बढ़े एक बार जरा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा आपका अगला क्वेश्चन क्या है। समय से पहले पत्ते का, समय से पहले पत्तों का गिरना निम्नलिखित में से किसकी न्यूनतम अमाउंट के कारण हो सकता है? मतलब पेड़ पौधों में इनमें से किस मिनरल की कमी के कारण पेड़ पौधों की जो पत्तियां होती हैं वो समय से पहले ही गिरना शुरू कर देती हैं? तो यदि आपका पेड़ों के अंदर फास्फोरस की कमी है, यदि पेड़ पौधों में फास्फोरस की कमी हो जाए तो पत्तियां आपका समय से पहले ही गिरना शुरू कर देती हैं। गेहूं का काला किटू रोग इनमें से किसके कारण होता है? गेहूं का काला किटू रोग इनमें से किसके कारण होता है, बताइए। ब्लैक किट्टा डिजीज ऑफ वीट, ब्लैक किट्टा, ठीक है। होता क्या है बेटा, आपका जो आपकी जड़ वाला सेक्शन होता है, जो गेहूं की आपकी जड़ होती है बेटा, ये आपकी काली काली पड़नी शुरू हो जाती है, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, ब्लैक किट्टा डिजीज ऑफ वीट, जो कि एक फंगस से होने वाली बीमारी होती है। जो क्या होती है बच्चा आपकी, एक फंगस से होने वाली बीमारी है। धान में खैरा रोग किसके कारण होता है? धान में जो आपका खैरा रोग होता है वो किसके कारण होता है, बताइए। धान में खैरा रोग इनमें से किसके कारण होता है? धान में खैरा रोग इनमें से किसके कारण होता है? बहुत बढ़िया, ब्रिलियंट भाई। तो धान में जो आपका खैरा रोग होता है वो किसमें, इन द सॉइल जिंक. यदि आपकी मिट्टी में जिंक की अमाउंट ज्यादा हो जाएगी तो आपके धान के अंदर खैरा रोग होने का चांस बढ़ जाएगा। लास्ट में देखेंगे बैच में कैसे एनरोलमेंट कराना है। सिंपल, आप लोग क्या करोगे बच्चा, हमारी वेबसाइट विजिट करोगे अड्डा 24/7, आपकी ही वेबसाइट है, हमारी क्या है खैर। ऑल कोर्स पर कहाँ करोगे, ऑल कोर्स पर क्लिक करोगे, एसएससी सेलेक्ट करोगे तो बेटा एसएससी में ये रहा एमपी पीईबी के नाम से आपको मिलेगा। नर्मदा बैच है पटवारी के लिए, वाई चार सौ छियालीस कोड लगाओगे साढ़े सात सौ रुपये में मिल जाएगा, ठीक है, सात सौ तीस में मिल जाएगा बल्कि। वन रक्षक और जेल प्रहरी का बैच है, ऑल सब्जेक्ट छह महीने की वैलिडिटी के साथ में है दोनों ही बैचेस। कल से मेरी क्लास शुरू हो जाएगी बीस दिसंबर से, कल से सुबह दस से ग्यारह क्लास होगी। वन रक्षक और जेल प्रहरी का सेम प्राइस है आपका बच्चा, ठीक है। तो आपकी बहुत नंबर, बहुत बड़े अमाउंट में वैकेंसी इनकी आने वाली है। जनवरी बहुत ज्यादा दूर नहीं है अब आपसे, तब तो आप खरीदोगे मुझे पता है। और जब ये बैच आपको हजार का मिलेगा, हजार बारह सौ कितने का भी हो सकता है, अभी आपको सात सौ तीस, सात सौ तीस में सेपरेट मिलेंगे, ठीक है। लेकिन यदि आप एमपी पुलिस, ठीक है, और आप लोग पटवारी, क्षेत्र रक्षक, वन रक्षक, इन सब की एक साथ तैयारी करना चाहते हैं तो एक कूपन कोड लगाएंगे वाई चार सौ छियालीस, क्या बच्चा, और जैसे ही आप लोग अप्लाई करोगे मात्र बाईस सौ रुपए में सारी टेस्ट सीरीज, ई बुक्स और सारी एक लाख वैकेंसीज की तैयारी आपको ये कराएगा बाईस सौ रुपए में एमपी का महापैक। तो मेरे ख्याल से तो भैया आपका जो एमपी का महापैक है एक्साइज कांस्टेबल में जो आपकी वैकेंसी आई हुई है उनकी भी तैयारी बच्चा यही कराएगा। मतलब सारी वैकेंसीज की तैयारी आपकी कराई जाती है। लेकिन अगर आपको सेपरेट लेना है तो आप लोग सेपरेट भी ले सकते हो, चाहे पटवारी का लो चाहे आप लोग वन रक्षक का लो। पटवारी का नर्मदा के नाम से बैच मिलेगा, कूपन कोड वही लगाना है, आप लोग लिख लीजिए, नहीं तो इसके बिना डिस्काउंट नहीं मिलेगा। सात सौ तीस रुपये में छह महीने के लिए वैलिड रहेगा और वो बैच एक साल के लिए सब कुछ फ्री में लेना मिलेगा आपको, बस एक बार उसका सब्सक्रिप्शन लेना होता है, यूं आप लोग समझ लीजिए थोड़ा सा, ठीक है। यदि मैं आपसे बच्चा किताबों की बात करूं कि आप लोग जो किताबों का पूछ रहे थे, तो आप लोगों को क्या करना है बच्चा, सिंपल हमारी वेबसाइट आप लोग विजिट करोगे। सिंपल क्या करोगे आप लोग, वेबसाइट विजिट करोगे, ओके। और यहाँ पर आप लोग स्टेट एग्जाम्स में, क्योंकि बच्चा इसमें थोड़ा सा अभी क्या है, बहुत बार इसमें आपको बुक्स दिख नहीं रही हैं, तो मैं खुद भी चेक ही कर रही हूँ। स्टेट एग्जाम्स में आप लोग जाओगे और यहाँ पर बच्चा आप लोग मध्य प्रदेश सेलेक्ट करोगे। मध्य प्रदेश में आप लोगों को क्या करना है, जैसे मान लिया ये आपका क्या है, MP patwari है, ये एमपी पीईबी है, तो यदि आप लोग एमपी पीईबी में जाओगे तो मैं उम्मीद करती हूँ हमारी टीम ने अब आपका ये अपलोड कर दिया होगा। देखो ये सारी टेस्ट सीरीज उस महापैक में आपको फ्री में मिलेंगी। ये रहा, आप लोग क्या जाओगे बेटा, आप लोग एमपी पीईबी में जाओगे, नीचे आपको दो किताबें मिलेंगी। एक आपकी स्टडी गाइड है जो हमने वन रक्षक, क्षेत्र रक्षक और जेल प्रहरी के लिए बनाई है, दो हज़ार से ज्यादा क्वेश्चन आपको मिलेंगे इस गाइड बुक में, और एक पूरी बुक किट है आपकी। तो मेरे ख्याल से बेटा ये बुक किट आप लोगों को ऑर्डर कर लेनी चाहिए। बाय नाउ पर क्लिक करोगे और कूपन कोड लगाओगे किताबों के लिए वाई चार सौ छियालीस एस, वाई चार सौ छियालीस एस, ठीक है। तो नौ सौ पचानवे रुपये में ये किताबें तुम्हारे घर पर पहुंचा दी जाएंगी। सेपरेट बैच यदि आप लोगे तो बाद में आपको टेस्ट सीरीज लेनी पड़ेगी और टेस्ट सीरीज के लिए बच्चा यही आपका कोड लगेगा वाई चार सौ छियालीस एस। एक्साइज कांस्टेबल के लिए क्या करना है बेटा, महापैक लेना है। एक्साइज कांस्टेबल वाले जितने भी हमारे बच्चे हैं तो कोड लिख लिए दोनों दोनों के दोनों, तो तुमने एक्साइज कांस्टेबल है या फिर बच्चा आप लोग किसकी तैयारी कर रहे हैं, पुलिस की तैयारी कर रहे हैं आप लोग, पटवारी, क्षेत्र रक्षक, वन रक्षक। एक लाख का तो यार मतलब पूरा बोल ही दिया ना, एक लाख। ये कूपन कोड लगाएंगे तो बाईस सौ रुपये में बच्चा ये बैच आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि क्लास आपको अच्छी लगी होगी। ओके जी, तो आप लोगों को कोड लगाना है वाई चार सौ छियालीस और एमपी महापैक में ही एनरोलमेंट लेना है बच्चा। और हो सकता है ये महापैक जैसे ही जनवरी में वैकेंसी आए तो ये आपको साढ़े तीन हज़ार को देखने को मिले, अभी खरीद लो इसलिए, तब आपसे बढ़े हुए पैसे नहीं लिए जाएंगे, डोंट वरी। तो चलो भाई, क्लास कैसी लगी आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।